Anand Tekawane, इनका बहुत लंबा सवाल है जो मैं समझ पाया हूं, वो आपके सामने रिपीट करता हूं। वो कहते हैं कि हमने पूजा पाठ बंद किया, होम हवन बंद किया, तो क्या पूजा पाठ और होम हवन बंद करने से कुछ नुकसान होता है? दूसरा ये भी सवाल उन्होंने पूछा है कि केवल अपना कर्म जो हम करते हैं उसी को मानकर चलने से चल सकता है क्या? दूसरा ये भी सवाल उन्होंने पूछा है कि ये होम हवन करना, पूजा पाठ करना ये जरूरी है क्या? तीनों सवाल बहुत अच्छे हैं। मैं उल्टी शुरुआत करता हूं। अपने जीवन में जो हम कर्म करते हैं उसी को मानकर चले अपने जीवन में, तो ये अच्छी बात है क्या? बहुत अच्छी बात है। अच्छा काम करते रहो, फल की अपेक्षा मत करो। जीवन में बहुत समाधान मिलता है, जीने का समाधान मिलते मिलता है, किसी का बुरा नहीं करने का, अच्छा ही काम करते जाने का। सारी दुनिया कैसा भी बर्ताव करे लेकिन हम प्रामाणिकता से बर्ताव करेंगे, प्यार से बर्ताव करेंगे, इस ढंग से अपने जीवन में जीते जाने का और अपने कर्मों पर विश्वास रखने का। ये जीने का बहुत सुंदर तरीका है जो हमको स्वामी विवेकानंद जी से लेकर तो सभी संतों ने कहा है। मैं भी अपने जीवन में इसी ढंग से जीना चाहता हूं, जीते आया हूं। पूजा पाठ करने से या फिर होम हवन न करने से, पूजा पाठ न करने से हमारा कुछ बिगड़ता है क्या? बिल्कुल बिगड़ता नहीं है। अगर आप ईश्वर को मानते हो, सही मानते हो, तो ईश्वर कभी किसी का बुरा नहीं कर सकता। ये तो बच्चों जैसी बात हो गई, आप मेरी पूजा नहीं कर रहे हो, मुझे नहीं मान रहे हो, मैं आपका बुरा कर दूंगा। ये तो इंसान करेगा, भगवान कैसे करेगा? अगर है भी और आप मानते हो भी तो। इसलिए आपने पूजा पाठ नहीं किया, होम हवन नहीं किया, तो आपका कोई नुकसान होने की गुंजाइश नहीं है। ईश्वर आपका कभी होगा तो भी बुरा करने की गुंजाइश नहीं है। लेकिन मैं कहूंगा कि आप कोई ना कोई ढंग का मेडिटेशन अपने जीवन में अमल में लाइए, चाहे वो प्रार्थना हो सकती है। अब प्रार्थना भगवान की ही करनी चाहिए, इसकी आवश्यकता नहीं है। महात्मा गांधी सर्वधर्म प्रार्थना करते थे। मेडिटेशन करिए, प्रार्थना करिए, जिससे आपका मन एकाग्र होगा, शरीर एकाग्र होगा, कॉन्सेंट्रेटेड होगा, उसके कारण दोनों रिलैक्स हो गए। ये जो अल्फा रिदम की अवस्था है, बहुत विस्तार से मैंने पर्सनालिटी डेवलपमेंट के पूरे सीरीज में सम्मोहन वगैरह बताते हुए आपको कहा है, उस ढंग से प्रार्थना को या फिर मेडिटेशन को या फिर ध्यान धारणा को, या फिर सम्मोहन जैसी प्रक्रिया को अपने जीवन का हिस्सा बनाइए। ये जो आध्यात्मिक क्षेत्र के सभी फायदे हैं वो सभी इस अवस्था के फायदे हैं। मेडिटेशन के जरिए जो हम अवस्था प्राप्त करते हैं, जिसको हम अल्फा रिदम की अवस्था कहते हैं, ये रिलैक्स रिदम की अवस्था है, बहुत अच्छी अवस्था है। उस अवस्था में अपने आप को जो हम सजेशन देते हैं उसका बहुत उपयोग होता है। तो एक पॉजिटिव सजेशन आप अपने आप को दे पाएंगे कि ये प्रार्थना करने के बाद में मेरा मन बहुत शांत हो रहा है, मैं अंदर बाहर से शांत हो रहा हूं, मेरा अच्छा ही होगा, मैं लोगों का अच्छा ही करूंगा, लोगों के साथ मैं अच्छा ही बर्ताव करूंगा, अच्छे ही कर्म करूंगा। ये जो बातें आप अपने आप इस अवस्था में कहोगे वो इफेक्टिवली आपके द्वारा अमल में आएगी, आपके पर्सनालिटी का वो हिस्सा बनेगी। लेकिन अभी एक हो सकता है कि आपके मन में कहीं डर है कि मैंने पूजा बंद कर दी, होम हवन बंद कर दिया, मेरा नुकसान होगा। कोई नुकसान नहीं होता है। बार बार अपने आप को समझाइए। सीधा सा सवाल है, कई लोग हैं जो होम हवन अपने जीवन में नहीं करते हैं, ना ही किसी की पूजा करते हैं, तो क्या वो इंसान कर कर जीते नहीं है? अच्छे ढंग से जीते हैं। अब स्वामी विवेकानंद तो कोई पूजा नहीं करते थे, ये हमेशा याद रखिए। तो ये जो नेगेटिव सजेशन का हम पर जो परिणाम होने की गुंजाइश है उसको बार-बार नकारिए। और उसके लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि ये जो सभी जो अपलोड किए हैं यूट्यूब पर, इस चैनल पर, Shyam Manav चैनल पर, वो सभी वीडियोस आप सुनिए, तो उसमें से आपको बहुत बल मिलेगा, बाहर आने के लिए बहुत ताकत भी मिलेगी। और ये जो कुछ थोड़े बहुत परिणाम आपके मन पर नेगेटिव होने की गुंजाइश है आपके डर के कारण, वो भी होने से अपने आप को आप रोक पाओगे और एक पॉजिटिव दिशा में प्रवास कर पाओगे।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube channel Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।